दोस्तों आज हम आपको कुछ ऐसे भोजपुरी एक्टर्स से मिलवाने वाले हैं जिनके अमीरी के आगे बड़े-बड़े बॉलिवुड एक्टर भी बच्चे हैं नमबर पांच दिनेशलाल यादव उर्फ निरहुआ कभी नहीं थी साइकल अब निरहुआ रिक्षावाला के पास हैं करोडों रुपे की कारें आज के समय में यह बिहार के लोगों के दिलों पर राज करते हैं निरहुआ कमाई के मामले में कई बॉलिवुड एक्टर्स को टक कर देते हैं बता दें कि निरहुआ इस समय यूपी के आजम घड से सांसद रह चुके हैं निरहुआ ने अपनी काबिलियत के दम पर भोजपुरी इंडस्ट्री में पहचान बनाई है निरहुआ के पास मुंबई के अंधेरी में तीन करोड का एक फ्लैट भी है इतना ही नहीं गाजीपुर में कई जमीन भी निरहुआ के नाम पर है निरहुआ के नेटवर्थ की बात करें तो वे 10 करोड रुपे के मालिक हैं निरहुआ के पास टोयोटा क्रिस्टा, BMW X5, Jaguar XF और Mercedes Benz जैसी लगजरी गाडियां है नमबर चार खेसारी लाल यादव शुरुआत में उन्हें भोजपुरी गायक बनने के लिए बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा इस कारे के लिए पैसों का होना बहुत जरूरी था पैसों को इकठा करने के लिए उन्हें लिट्टी चोखा तक बेचना पड़ा फिल्म साजन चले, ससुराल ने उन्हें रातों रात भोजपुरी फिल्मों का सुपरस्टार बना दिया इसके बाद उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा खेसारी लाल यादव ने गरीबी से निकल कर करोडों का मालिक बनने तक का सफर तै किया है उनके पास मुंबई में लगजरी फ्लैट और पटना में एक आलिशान घर है वहीं खेसारी लाल यादव की कुल संपत्ती करीब 20 से 22 करोड रुपये है वह एक फिल्म के लिए 50 से 60 लाख रुपये फीस लेते हैं खेसारी लाल यादव के पास फॉर्चूनर है और हाल ही में इन्होंने लैंड रोवर डिफेंडर खरीदी है इस कार कीमत 2 करोड 30 लाख रुपये की बताई जा रही है नमबर 3. रविकिशन रविकिशन भोजपुरी इंडस्ट्री का एक बड़ा नाम है पिछले लंबे समय से भोजपुरी इंडस्ट्री पर राज करते आ रहे रविकिशन भी करोड रुपये के मालिक है उनके नेटवर्थ की बात करें तो रविकिशन के पास 20 से 21 करोड रुपये हैं रविकिशन के पास भी कई लगजरी गाड़ियां हैं जिन में BMW से लेकर Mercedes-Benz, जगवार शामिल है फिल्मों के अलावा मनोज तिवारी राजनीती में भी अपना दमखम दिखा चुके हैं एक बहतरीन एक्टर होने के साथ साथ वे गायक और म्यूजिक डाइरेक्टर भी हैं रिपोर्ट्स के अनुसार उनके पास 24 से 25 करोड की समपत्ती है मनोज तिवारी के पास Mercedes-Benz, Ondi Q7, Fortuner, Honda City और Innova जैसी महंगी महंगी गाडियां है मनोज तिवारी की गाडियों की कीमत करोडों में है बोजपुरी इंडस्ट्री के सुपरस्टार पवन सिंह पहले नंबर पर आते हैं एक रिपोर्ट के मुताबिक पवन सिंह करीब 42 करोड रुपे के समपत्ती के मालिक हैं अभिनेता एक फिल्म के लिए 40 से 50 लाख वसूलते हैं और गानों के लिए 2 लाख फीस लेते हैं वहीं मुंबई के लोखंड वाला में पवन सिंह का एक आलिशान फ्लैट भी है एक्टर को महंगी गाड़ियों का भी खूब शौक है उनके पास मर्सिडीज बेंज, GLA 250, D-Fortuner, महिंदरा स्कॉर्पियो जैसी लगजरियस कार्स हैं वीडियो को अंत तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें ऐसे और वीडियो को देखने के लिए फॉलो करें